नमस्कार दोस्तों, स्वागत है आपका हमारे चैनल PKGURUJee में। आज के अपने इस वीडियो में हम विज्ञान से संबंधित कुछ प्रश्नों का डिस्कस करेंगे। तो जिन प्रश्नों की हम यहाँ बात करेंगे चलिए उनको देख लेते हैं। तो इसमें जो सबसे पहला प्रश्न हमारा है कि हाइड्रोजन को जलाने से क्या बनेगा। ठीक है, अगर हम हाइड्रोजन को जलाते हैं तो क्या बनेगा ये हमें बताना है। Option A oxygen, option B राख, ऑप्शन, ऑप्शन, ऑप्शन सी मिट्टी और ऑप्शन डी पानी। तो इसका जो सही आंसर है वह है पानी। ठीक है, अगर हम हाइड्रोजन को जलाते हैं तो हमें मिलेगा पानी। ठीक है, क्या होता है कि अगर हम हाइड्रोजन को बिना हवा के जलाएं तो बिना हवा के हाइड्रोजन जलेगा नहीं। ठीक है, अगर ऑक्सीजन की उपस्थिति में जलाएंगे तो ऑक्सीजन की उपस्थिति में जब जलाएंगे तो हाइड्रोजन का फॉर्मूला होता है H और ऑक्सीजन का होता है O। तो इस हाइड्रोजन के दो परमाणु एक ऑक्सीजन के परमाणु से मिलकर क्या बना देते हैं, H2O यानी कि पानी बना देते हैं। ठीक है, तो इसलिए जब हम हाइड्रोजन को जलाएंगे तो हमें क्या मिलेगा, हमें मिलेगा पानी। आगे बढ़ेंगे कि निम्न तत्वों में से किसमें साधारणतः न्यूट्रॉन नहीं होता है। ठीक है, हमें बताना है कि किसमें न्यूट्रॉन नहीं होता है। Option, option A oxygen, option B nitrogen, option C hydrogen और ऑप्शन डी इनमें से कोई नहीं। तो इसका जो सही आंसर है वह है हाइड्रोजन। ठीक है, तो जो हाइड्रोजन होता है इसमें साधारणतः क्या नहीं होता है, न्यूट्रॉन नहीं होता है। अब कैसे नहीं होता है इसकी चर्चा कर लें। अगर हम हाइड्रोजन परमाणु की बात करें तो हाइड्रोजन परमाणु का जो परमाणु क्रमांक होता है वह होता है एक। ठीक है, लेकिन इस हाइड्रोजन परमाणु के तीन समस्थानिक होते हैं। अब तीन समस्थानिक कौन-कौन से होते हैं, एक तो है प्रोटियम, दूसरा होता है ड्यूटेरियम और तीसरा जो होता है वह होता है ट्राइटियम। ठीक है, तो जो प्रोटियम होता है इसमें कोई भी न्यूट्रॉन नहीं होता है, इसलिए यहाँ पर प्रश्न में पूछा गया है साधारणतः न्यूट्रॉन नहीं होता। तो जो प्रोटियम होता है इसमें क्या होता है कि न्यूट्रॉन नहीं होता है, लेकिन जो ड्यूटेरियम होता है इसमें एक न्यूट्रॉन होता है और जो ट्राइटियम होता है इसमें दो न्यूट्रॉन होते हैं। ठीक है, तो यह आपको याद रखना है कि हाइड्रोजन परमाणु का जो समस्थानिक होता है जिसको हम बोलते हैं प्रोटियम, तो प्रोटियम में कोई न्यूट्रॉन नहीं होता, लेकिन जो भारी हाइड्रोजन होता है जिसको हम ड्यूटेरियम बोलते हैं इसमें एक न्यूट्रॉन होता है, और जो इससे अत्यंत भारी जो इसका समस्थानिक है जिसको हम बोलते हैं ट्राइटियम, ट्राइटियम में दो न्यूट्रॉन होते हैं। आगे बढ़ेंगे कि निम्नलिखित ईंधनों में से कौन सा ईंधन न्यूनतम वायु प्रदूषण करता है। ठीक है, हमें बताना है कि कौन सा ऐसा ईंधन है जो कि न्यूनतम वायु प्रदूषण उत्पन्न करता है। ऑप्शन ए मिट्टी का तेल, option B hydrogen, option C कोयला और ऑप्शन डी डीजल। तो इसका जो सही आंसर है वह है हाइड्रोजन। ठीक है, तो हाइड्रोजन एक ऐसा ईंधन है जो कि न्यूनतम से न्यूनतम वायु प्रदूषण करता है। ठीक है, पहले तो क्या है कि जो हाइड्रोजन है यह एक स्वच्छतम ईंधन है। ठीक है, स्वच्छतम दहन ईंधन है और जब यह जलता है तो जलने पर सिर्फ एक ही चीज उत्पन्न करता है, उसको बोलते हैं हम जल या पानी। ठीक है, एच टू ओ उत्पन्न करता है। लेकिन अगर हम दूसरी तरफ देखें कि जो मिट्टी का तेल है, कोयला है, डीजल है या पेट्रोल है, ये सारे के सारे क्या हैं, ये जीवाश्म ईंधन है या जिनको हम कार्बनिक ईंधन बोलते हैं, ये वह हैं। जब हम इनको जलाते हैं तो इनसे निकलती है सी ओ टू और अन्य कई खतरनाक गैसें निकलती हैं, जिससे होता है वायु प्रदूषण। लेकिन हाइड्रोजन को जलाने से किसी भी प्रकार का वायु प्रदूषण नहीं होता है। आगे बढ़ेंगे कि भारी जल का रासायनिक फॉर्मूला क्या है। ठीक है, हमें बताना है भारी जल, और भारी जल को ही हम ना जानते हैं किस नाम से, ड्यूटेरियम के नाम से जानते हैं। तो option A H two O, option B D two O, option C H two C O three और ऑप्शन डी इनमें से कोई नहीं। तो इसका जो सही आंसर है वह है डी टू ओ। ठीक है, तो भारी जल का जो रासायनिक सूत्र होता है वह होता है डी टू ओ, क्योंकि भारी जल को हम बोलते हैं ड्यूटेरियम। ठीक है, इसलिए इसका फॉर्मूला होता है डी टू ओ और यह एक हाइड्रोजन का समस्थानक है। जो भारी जल है यह हाइड्रोजन का समस्थानक है। अगर हम बात करें इस डी टू ओ की तो वह रंगहीन है, गंधहीन है और स्वादहीन है। तो यह आपको याद रखना है कि जो डी टू ओ है वह रंगहीन है, गंधहीन है और स्वादहीन है। इसके अगर हम यूज की बात करें तो यूज इसका होता है परमाणु ऊर्जा संयंत्रों में, किस रूप में, पहले तो मंदक, ठीक है, मंदक के रूप में होता है और शीतलक के रूप में होता है। तो ये दो इसकी यूज आपको याद रखना है कि परमाणु ऊर्जा संयंत्रों में मंदक के रूप में यूज होता है और शीतलक के रूप में यूज होता है। आगे बढ़ेंगे कि निम्न में से पानी का शुद्धतम रूप क्या है। ठीक है, पानी का शुद्धतम रूप क्या है ये हमें बताना है। ऑप्शन ए नल का पानी, ऑप्शन बी समुद्री जल, ऑप्शन सी वर्षा का पानी और ऑप्शन डी आसवित जल। तो इसका जो सही आंसर है वह है वर्षा का पानी। ठीक है, तो वर्षा का पानी सबसे शुद्ध होता है, क्योंकि जो वर्षा का पानी होता है इसी की हम पीएच वैल्यू की बात करें तो इसकी पीएच वैल्यू होती है सात। आगे बढ़ेंगे कि पानी आयनिक लक्षण का सुविलायक है क्योंकि ऑप्शन ए उसका क्वथनांक उच्च है, ऑप्शन बी उसका द्विध्रुव आघूर्ण अधिक है, ऑप्शन सी उसकी विशिष्ट ऊष्मा अधिक है और ऑप्शन डी उसका कोई रंग नहीं होता। इसका जो सही आंसर है कि उसका द्विध्रुव आघूर्ण क्या है, अधिक है। ठीक है, जो पानी है तो पानी का द्विध्रुव आघूर्ण होता है वो अधिक होता है, इसलिए यह जो आयनिक लवण है उसका क्या होता है, सुविलायक होता है। अगर हम बात करें आयनिक लवणों की ठीक है, तो जो आयनिक लवण होते हैं कैसे होते हैं? ये ध्रुवीय होते हैं और यह केवल एक ध्रुवीय विलायक के साथ ही घुलनशील होते हैं। अगर हम पानी की बात करें तो पानी हमारा क्या है, वो भी एक ध्रुवीय विलायक है। ठीक है, इसलिए हम बोल सकते हैं कि जो पानी है वह आयनिक लवणों का सुविलायक है। आगे बढ़ेंगे कि निम्नलिखित में से कौन सी गैस पीने के पानी को शुद्ध करने के लिए प्रयोग में लाई जाती है? Option A helium, option B chlorine, option C fluorine और ऑप्शन डी कार्बन डाइऑक्साइड। तो इसका जो सही आंसर है वह है क्लोरीन। ठीक है, तो क्लोरीन जो गैस है वह पीने के पानी को शुद्ध करने के लिए उपयोग में लाई जाती है। अगर हम क्लोरीन के और उपयोग की बात करें तो पहला तो उपयोग इसका यही है कि ब्लीचिंग पाउडर बनाया जाता है। ठीक है, ब्री संक्रामक भी इससे बनाया जाता है और पीने के पानी में, पीने के पानी में यह रोगाणुनाशक की तरह भी यूज होता है। आगे बढ़ेंगे कि फिटकरी गंदे पानी को किस प्रक्रिया द्वारा स्वच्छ करती है? ऑप्शन ए अवशोषण, ऑप्शन बी अधिशोषण, ऑप्शन सी स्कंदन और ऑप्शन डी अपोहन। तो इसका जो सही आंसर है वह है स्कंदन। ठीक है, तो जो फिटकरी होती है यह गंदे पानी को स्कंदन प्रक्रिया के द्वारा स्वच्छ करती है। आगे बात करेंगे कि निम्न में से किस उत्प्रेरक का उपयोग वनस्पति तेलों के हाइड्रोजनीकरण के लिए किया जाता है? ऑप्शन ए जिंक चूर्ण का, ऑप्शन बी निकल का, ऑप्शन सी प्लेटिनम का और ऑप्शन डी तांबे का। तो इसका जो सही आंसर है वह है निकल का। ठीक है, तो निकल का जो प्रयोग है वह वनस्पति तेलों के हाइड्रोजनीकरण के रूप में यूज किया जाता है। अब यहाँ पर एक शब्द आया है हाइड्रोजनीकरण। ठीक है, तो हाइड्रोजनीकरण का क्या मतलब होता है कि कोई भी असंतृप्त कार्बनिक यौगिक है, इसमें अगर हम हाइड्रोजन की क्रिया करा दें और उसको संतृप्त यौगिक बना दें तो वह कहलाती है हाइड्रोजनीकरण की क्रिया। और जो वनस्पति तेल है जिसमें असं-, असंतृप्त यौगिक से संतृप्त यौगिक हमें अगर बनाना है तो उसके लिए एक उत्प्रेरक का प्रयोग किया जाता है, जिसका हम, जिसके लिए हम यूज करते हैं निकल का। ठीक है, thank you दोस्तों, इस वीडियो को देखने के लिए आपका बहुत बहुत धन्यवाद।